नमस्कार दोस्तों और स्वागत करता हूं हमारा यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि
एक हजार Million Dollar Kitna Hota Hain इंडियन रुपए में।
तो देर ना करें, वीडियो को जल्दी से शुरू करते हैं और आपको बता देते हैं इसकी आंसर। तो दोस्तों अगर आप मेरे चैनल में नए आए हो तो SCBRIBE करना ना भूले और इस वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। तो दोस्तों डॉलर जो है कई सारे कंट्रीज के होते हैं, लेकिन मैं अमेरिका की करेंसी के बारे में बताऊंगा।
ये एक हजार Million Dollar Kitna Hota Hain इंडियन रुपए में,
ये जानने के लिए पहले आपको एक डॉलर Kitna Hota Hain जानने पड़ेंगे। तो पहले बताता हूं आपको एक डॉलर Kitna Hota Hain. दोस्तों आज की डेट में एक यूएस डॉलर जो है India में देने से तिरासी रुपए मिलते हैं, यानी कि 83 Indian Rupees. तो इसकी फ्लक्चुएट होते रहते हैं ये एक्सचेंज रेट, लेकिन आज की डेट एक यूनाइटेड स्टेट्स डॉलर India में देने से आपको तिरासी रुपए मिलेंगे।
तो ये एक हजार Million Dollar आपको कितना देगा ये बताना होगा, राइट। एक हजार मिलियन जिसको एक बिलियन भी कहते हैं वो एक सौ करोड़ होते हैं, लेकिन ठहरिए एक सौ करोड़ रुपया नहीं, कैलकुलेशन अभी भी बाकी है। तो जैसे मैंने आपको कहा एक हजार मिलियन एक सौ करोड़ होते हैं, तो हमें अभी कैलकुलेट करना है कि एक सौ करोड़ डॉलर Kitna Hota Hain इंडियन रुपए में। ये एक हजार Million Dollar यानी कि एक सौ करोड़ डॉलर Kitna Hota Hain इंडियन रुपए में, ये जानने के लिए हम एक सौ करोड़ इंटू 83 मल्टीप्लाई करेंगे, क्योंकि एक डॉलर 83 रुपीज है ना। तो ये एक सौ करोड़ जब आप 83 से मल्टीप्लाई करते हो इसका आंसर क्या होता है आप खुद ही देख लीजिए। तो अगर आप एक हजार Million Dollar यानी कि सौ करोड़ डॉलर India में आके एक्सचेंज करते हो आपको मिलेंगे तिरासी अरब रुपए यानी कि आठ हजार तीन सौ करोड़ रुपए। तो ये कितना भारी रकम है, आप खुद ही एक बार सोच के देखिए। तो
तो दोस्तों अगर आप लोगों को कहीं से इतना सारा पैसा मिलते हैं तब आप क्या करते? क्या आप इसे बैंक में रख के फिक्स डिपॉजिट करते, या जमीन खरीदते, या घर खरीदते, या बहुत सारे गाड़ियां खरीदते? तो कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा जरूर। तो दोस्तों उम्मीद आपको जरूर अच्छा लगा। ऐसे ही बहुत सारे informative videos पाने के लिए SCBRIBE जरूर कीजिएगा मेरे चैनल को और साइड में रहा बेल आइकन को क्लिक कर दीजिएगा। फिलहाल वीडियो को आज यहीं पे खत्म करते हैं। अपना ख्याल जरूर रखिएगा। Bye bye.